हेलो, नमस्ते जी सभी को। Welcome back to my YouTube channel Radha home tricks. और काफ़ी दिन हो गए हैं, लगभग एक महीना हो गया मैंने कोई वीडियो पोस्ट नहीं की है। शॉर्ट तो पोस्ट किए हैं, बस उसका भी कुछ कारण था कि मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर पाई थी। लेकिन आज आपके लिए मैं बहुत ही बेहतरीन आइडिया लेके आई हूँ, जिन्हें देख के आप चौंक जाएंगे और आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा और आपका घर सज जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, घर सजाने का आसान तरीका। तो आज की वीडियो को बिल्कुल भी आप इग्नोर मत करना, पूरी देखना, तो आप देख पाएंगे कि देखो कितना सुंदर ये सेटअप मैंने होली के लिए किया है। आप भी इस तरह अपना जो भी बेकार सामान घर में हो उससे इस तरह आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, बिना सुई, बिना सुई धागा, बिना मशीन के, केवल 5 मिनट में। इसे आप लास्ट मिनट decoration भी कह सकते हैं कि आप एट द मोमेंट decoration करते हैं। आपको सुबह पता लगे कोई आ रहा है तो आप इस तरह आप अपनी बैठक को, बेडरूम को, किसी चीज़ को भी सजा सकते हैं। ये मैंने सेटअप किया है और डार्क और लाइट दोनों में मैंने आपको करके दिखाया है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे करना है। तो अभी मेरे पास जो ये वाइट वाले पीस हैं दो हैं, तो इनसे मैं दोनों जो मेरे कैंडी कवर हैं, मतलब कैंडी कवर बना लूँगी। एक तरह से आप कैंडी कवर जो गोल तकी होते हैं इन्हें कैंडी कवर बोलते हैं, कैंडी कुशन। तो आप इस तरह आप इनका देख सकते हैं कि मैं कैसे कर रही हूँ। इसे बिछा के इस तरह हल्का सा मोड़ लूँगी और इसको टाइटली फोल्ड कर लूँगी। इधर से भी मैं इसकी रफ एजिस जो है ये धागे निकले हुए हैं, इन्हें सबको इस तरह टाइट पकड़ के और इस तरह मैं रख दूँगी। और ये सिंपल सा एक रुपये का rubber band. तो देख सकते हैं आप कितना इजी मेथड है, आपको कुछ नहीं करना है, कोई मेहनत नहीं करनी है। इसको आप अच्छे से ऐसे पकड़िए और इसको टाई कर दीजिए। दो बार में आपको लगता है कि हो गया, नहीं तो आप 3 बार कर सकते हैं, ये अच्छे से टाइट हो जाएगा। और ये बन के इतने सुंदर लग रहे हैं, मेरा मन ही नहीं कर रहा कि इन कपड़े से मैं सिलाई करके बनाऊं। ऐसा लग रहा है कि नए नए डिजाइन में मैं इनसे ऐसे ही बनाती रहूं। और ये बड़ा ही सुंदर आइडिया है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। मैं बल्कि इसको आपको अपने सिल्क वाले दुपट्टे से बना के दिखाने वाली थी, लेकिन अभी मैंने ना गर्मियों के कपड़े निकाले नहीं हैं, तो मेरे सिल्क वाले दुपट्टे सब अलमीरा में रखे हैं पैक हुए। तो जब मैं उनको निकालूंगी तो उससे भी मैं आपको बना के दिखाऊंगी। हमारे पास बहुत सारी बनारसी साड़ियाँ वगैरह होती हैं, और ये टुकड़े मैं बाज़ार से लेके आई थी, जहाँ पे कतरन वाला शॉप होती है ना, उनसे। और ये मेरे पास कम से कम 6-7 महीने से रखे हैं, लेकिन मैंने इनका कुछ बनाया नहीं। लेकिन आज मेरे दिमाग में आया तो चलो मगर कुछ करके देखते हैं, बना के दिखाती हूँ आपको कि आप last moment पे कैसे decoration कर सकते हैं अपने घर की। तो मैंने ये दूसरे, ये मेरे पास 2 पीस थे, तो मैंने दोनों अपने कवर ये बना दिए हैं इनके गोल तकियों वाले। ठीक है, अभी हम सबसे बड़ा जो कुशन है यहाँ पे जो रखा था, ये 20 बाई 20 का है। तो इसके लिए मैंने ये एक चाकोर टुकड़ा लिया है, लगभग एक मीटर का ये है। ये भी मैं वहीं से लेके आई थी कतरन वालों के यहाँ से। जहाँ पे कपड़ा मिलता है तो वो उनके पास पूछने से कि आपके पास टुकड़े हैं तो वहाँ मिल जाते हैं। तो इसे मैंने बिछा के इस तरह इसके ऊपर कुशन रखा और दोनों तरफ से अच्छे से फोल्ड कर दिया। अगर आपके पास दुपट्टा है तो दुपट्टे को आप डबल फोल्ड कर लीजिए तो उतना ही वो बैठता है। दुपट्टा लगभग सवा दो मीटर के आसपास का होता है। और इसको इस तरह अच्छे से टाइटली पकड़ के और इसको हम पिन की मदद से, safety pin, सोच सकते हैं आप safety pin से भी कुशन कवर बन सकते हैं और इतने सुंदर। एक बार आप इस आइडिया को ज़रूर करके देखना, आपको अच्छा लगेगा। कुशन हर किसी के घर में मिल जाएंगे आज के टाइम में, क्योंकि सबके यहाँ सोफे हैं, सबके यहाँ कुशन है। अगर आप नहीं जा पा रही हैं मार्केट ख़रीदने के लिए तो अपने अलग-अलग कलर के दुपट्टों से उनको इस तरह डेकोरेट करके और लगा दीजिए। सब आपसे पूछेंगे कि आपने ये कहाँ से किया, कहाँ से लिया, कहाँ से बनवाया। देखो कितना सुंदर कुशन, कोई कह सकता है कि इस पर सिलाई नहीं हुई है। और अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। अब ऐसे ही हम इन दोनों को भी कवर कर लेंगे। और कपड़े की बात होती है, कोई कपड़ा ऐसा है कि लाइट कलर का है तो आप जो आपका डार्क कलर का कुशन है या तो उसका कवर उतार के तब कवर करिए, नहीं तो ये वाइट वाली साइड जो ऊपर की साइड रहेगा उधर वाइट कर दीजिए तो दिखेगा नहीं, क्योंकि कपड़े बारीक होते हैं, कोई जॉर्जेट है कोई तो लाइनिंग का इशू होता है। तो लाइनिंग नहीं लगा रही हूँ मैं अभी, क्योंकि मैं केवल ये रफ काम कर रही हूँ, फिर मैं इनको हटा के कुछ और भी बना सकती हूँ इनसे। अभी तो केवल मैं ये last moment कर रही हूँ कि भाई अभी मुझे decoration करनी है तो मैं कर देती हूँ। और ये इतने जल्दी काम हुआ, पाँच मिनट लगे इस काम को करने में बिल्कुल। देखो ये भी कितना सुंदर सीक्वेंस वर्क का कपड़ा है, ये कितना सुंदर बन के तैयार हुआ है। और ये एक कपड़ा है पर्पल कलर का, लेकिन इसमें से ना ये लाइनिंग की ज़रूरत थी इसको, तो इसको मैंने कवर तो कर दिया, लेकिन मैंने इसे decoration में नहीं लगाया क्योंकि इसमें से इन्हें कपड़ा दिखाई दे रहा था। तो अभी मैं आपको decoration करके दिखाती हूँ लाइट कलर की चादर के साथ, क्योंकि दो कुशन थोड़े से लाइट भी हैं, डार्क भी हैं, और डार्क के साथ भी मैं आपको करके दिखाऊंगी। तो फ़िलहाल मैं ये पायल के रूम में आपको करके दिखा रही हूँ कि आप दीवान बेड को कैसे इस तरह आप केवल पाँच मिनट में डेकोरेट कर सकते हैं। ये मैंने इस पर एक चादर बिछा दी और ये चादर भी डबल बेड की है, मैंने डबल करके बिछाई है। आज मैं सारे ही काम जुगाड़ से कर रही हूँ। तो ये मैंने पहला रख दिया राउंड कवर कुशन, सॉरी ये दूसरे वाला। और ये इतने सुंदर लग रहे हैं, बिल्कुल ही इन्होंने टॉफ़ी की शेप ले ली है और कितना जच रहा है इसके साथ ये मर्जेंटा। ये इधर मैंने ये सीक्वेंस वाला रख दिया है और बीच में मैंने वो जो कवर किया था ना पर्पल कलर से, वो मैंने हटा दिया क्योंकि ये उसमें से ना बाहर दिखाई दे रहा था, उसे लाइनिंग की ज़रूरत है कपड़े को। तो अभी आप बताइए, कोई कह सकता है अगर बाहर से कोई आएगा तो वो क्या बता देगा कि ये इसको आपने सिलाई नहीं किया है? और ये केवल 5 मिनट में बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल भी नहीं बता पाएगा जब तक आप किसी को नहीं बताएंगे कि आपने ये कैसे बनाए हैं, तो आप कोई सोच नहीं सकता इनको देख के कि आपने ये कैसे बनाए हैं। और ये इतनी जल्दी काम हुआ, ये आइडिया तो मेरे को खुद भी इतना पसंद आया है कि मुझे लग रहा है कि मैं न्यू न्यू पीस लाऊंगी और हर हफ्ते अपने रूम की decoration चेंज कर सकती हूँ। और ये टुकड़े बहुत सस्ते मिल जाते हैं, बस थोड़ा सा ढूंढने की ज़रूरत होती है। जब भी आप मार्केट निकलें तो कहीं आपको ऐसा लगे कि कट पीस वाले हैं तो उनसे आप पूछ लिया करें कि भाई कट पीस के टुकड़े हैं, तो वहाँ आपको मिल जाते हैं इजीली, क्योंकि उनके बच जाते हैं तो वो थोड़े सस्ते रेटों में भी इनको दे देते हैं। तो इस तरह मैंने अपना कमरा तैयार कर लिया है। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए, और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैंने बहुत सारा गैप कर दिया है वीडियो बनाने में, लेकिन अब मैं कंटिन्यू कोशिश करूँगी कि आपके से जुड़ी रहूँ। पता नहीं क्यों मैं कुछ ऐसा ही दबाव सा महसूस कर रही थी कि भाई चैनल पे काम करती है, ये है वो, तो थोड़ा सा ना मन मेरा उदास था, तो इसलिए मैंने छोड़ दिया था। लेकिन अब मुझ-, मैंने वापस हिम्मत करी है, अब वापस से मैं आ गई हूँ। तो अब ये देखो, अब मैंने अपने बेडरूम में ये करा है, वहाँ डार्क कलर की चादर लगी हुई थी तो मैंने उसके साथ ये लगा दिया है। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, वाइट कलर और ये गोल्डन कलर का जो है सीक्वेंस वाला। और सजावट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसी आपको पसंद आ सक आए वैसे ही आप रख सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। और लाइक करने के बाद सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। राधे राधे सभी को।